Hello students, welcome to upciss O level M3 R5 series का लेक्चर नंबर 44 है और आज हम इस वीडियो में O level M3 R5 यानी कि पाइथन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट प्रोग्राम और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पीडीएफ आपको प्रोवाइड करेंगे with solution, यानी कि हमारे क्वेश्चन भी होंगे और उनका Solution भी होगा। ये पूरी पीडीएफ आपको हम प्रोवाइड करेंगे जिसमें आपको 50 प्लस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और आप ये मान के चलिए कि O level का जो एग्जाम होने वाला है इसमें 50 क्वेश्चन से बाहर कुछ नहीं है। 90 से लेकर के 95% तक सारे क्वेश्चन आपके जो होंगे वो या तो यही होंगे या फिर इसी से मिलते जुलते पूछे जाएंगे, यानी कि इसी से रिलेटेड आपके वो क्वेश्चन होंगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पर हमने पूरी एनालिसिस करने के बाद में ये 50 प्रोग्राम प्लस क्वेश्चन यहाँ पर हमने रेडी किए हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको यही बताते हैं कि ये आपको कहाँ से मिलेंगे, कैसे डाउनलोड करना है। यहाँ पर आपको गूगल में सर्च करना है upciss। यहाँ पर आपको पहले से पता होगा हमारी वेबसाइट के बारे में, तो यहाँ पर आप upciss सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको पहला लिंक मिलेगा upcissyoutube.com। ये हमारी वेबसाइट का लिंक है, इसे आपको ओपन करना है, ठीक है। यूट्यूब पर नहीं, आपको वेबसाइट ओपन करनी है upcissyoutube.com। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा वीडियो के। फिर यहाँ पर आपको नोट्स में जाना है। नोट्स में जाने के बाद यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे थोड़ा सा, तो इसमें आपको O level स्टडी मटेरियल इसको ओपन करना है। सिंपल है, सिंपल क्लिक में, एक ही क्लिक में आपका डाउनलोड होगा। और यहाँ पर एक एक करके सेक्शन हमने बना दिए हैं। ये आपका एम वन आर फाइव से रिलेटेड सारा कुछ स्टडी मटेरियल है। फिर यहाँ पर नीचे आप स्क्रॉल करते जाएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा एम टू आर फाइव का सेक्शन, ठीक है, वेब डिजाइनिंग एंड पब्लिशिंग का। और नीचे यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा एम थ्री आर फाइव का सेक्शन, ठीक है। और सभी में एम वन हो या एम टू हो या एम थ्री हो, सारे नोट्स हमने कंप्लीट कर दिए हैं। सिंपली आपको एक ही क्लिक में यहाँ से डाउनलोड कर लेना है, जो भी डाउनलोड करना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका एम थ्री आर फाइव का सेक्शन है और इस सेक्शन में यहाँ पर ये आपके नोट्स हैं, आपको पहले से पता है। नीचे और स्क्रॉल करेंगे, बिल्कुल लास्ट में आएंगे तो यहाँ पर ये आपको इंपॉर्टेंट प्रोग्राम और ये आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, दोनों पीडीएफ आपको डाउनलोड करनी है। इसमें लगभग थर्टी प्लस, ठीक है, थर्टी प्लस यहाँ पर आपको प्रोग्राम मिलेंगे और इसमें आपको लगभग ट्वेंटी प्लस क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। तो कुल मिला के दोनों में आपका फिफ्टी प्लस यहाँ पर क्वेश्चन है। तो ये चीज़ें हैं। चलिए यहाँ पर डाउनलोड करके आपको दिखाते हैं। सिंपली आपको डाउनलोड कर लेना है, सिंगल क्लिक में आपका डाउनलोड हो जाएगा। देखिए डाउनलोड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर ये डाउनलोड हो गया, इसको ओपन करते हैं। तो ये हमारा डाउनलोड फोल्डर में, यहाँ से इसको हम कट करते हैं और इसको हम डेस्कटॉप पे रख लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारी दोनों पीडीएफ हैं, ये आप कैसे डाउनलोड करना है हमने आपको बता दिया। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्रोग्राम वाली जो पीडीएफ है इसको ओपन करते हैं और यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे इसमें इंडेक्सिंग भी हमने दे दी है। तो इसमें टोटल जो है वो 29 प्रोग्राम आपको मिलेंगे, लेकिन 29 नहीं है बल्कि इससे ज़्यादा है, क्योंकि एक एक प्रोग्राम में उसको हमने दो मेथड से अगर किसी को करना बताया है, जैसे लूप के थ्रू अगर किसी प्रोग्राम को बनाना है या रिकर्सन के थ्रू बनाना है, तो दोनों चीज़ें बताई हैं, तो वो क्वेश्चन में ऐड नहीं हुआ। I think यहाँ पर आप समझ रहे होंगे। तो ये सारे प्रोग्राम आपको यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पर अगर हम बात करें रिपीटेड एडिशन की, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर लूपिंग के थ्रू और रिकर्सन के थ्रू दोनों दोनों तरीके से यहाँ पर ये बताया गया है। और ये सारी चीज़ें अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं, वैसे तो हम अगली वीडियो से इन सभी प्रोग्राम को एक एक करके एक्सप्लेन करने वाले हैं कि ये प्रोग्राम कैसे बना है, आपको कैसे बनाना है, सारा कुछ समझाने वाले हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, सभी प्रोग्राम। लेकिन यहाँ पर ये मान के चलिए अगर सारी चीज़ें आप कंप्लीट कर लेते हैं तो इससे बाहर कुछ नहीं है। इसके अलावा यहाँ पर हमने कुछ डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन भी प्रोवाइड किए हैं, तो ये यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है। यहाँ पर चलते हैं फर्स्ट पेज पर, तो यहाँ पर इसमें 16 प्लस क्वेश्चन है, जिसमें यहाँ पर लिंकर एंड लोडर क्या है, नमपाई एरे क्या है, डिफरेंट फ्रॉम लिस्ट यानी नमपाई और लिस्ट में क्या डिफरेंस है। तो वैसे तो अभी हमने नमपाई और फाइल प्रोसेसिंग मेनली अभी हमारे दो चैप्टर बाकी हैं। अभी हमने फाइल प्रोसेसिंग यानी फाइल हैंडलिंग और नमपाई, इन दोनों के वीडियो भी हमने अपलोड नहीं किए हैं, आने वाले दिनों में ये भी अपलोड हो जाएंगे। और बाकी लगभग हमने O लेवल का जो सिलेबस था M3 R5 का लगभग हमने कंप्लीट कर लिया है, दो चीज़ों को छोड़। बाकी छोटी छोटी कुछ और भी चीज़ें हैं तो वो सारा कुछ हम कंप्लीट कर लेंगे आने वाले वीडियोस में, ठीक है। तो यहाँ पर ये दोनों pdf हमने आपको प्रोवाइड कर दी हैं और अभी आप इनकी तैयारी करें और बाकी हम इसको एक एक करके एक्सप्लेन भी करने वाले हैं आने वाले वीडियोस में, ठीक है। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.